महारास्ट में चर्चा है कि मौन्जोन शेसंस चुरू होने से पहले एक बार फिर से कैबनेट विस्तार हो सकता है इस महीने की शुरुवात में ही अजीत प्मवार की लीडर्शिप में आये एंसीपी गुट के नो मंत्रियों ने शपत ली थी इसके बाद अब एकनाश शिंदिक और भाजपा कुट के भी कुछ नेताओं को मंत्री पत दिया जा सकता है इस बीचे एकनाश शिंदे समर्तक विधायकों में या जानने के लिए बेचैनी है कि आखिर उनका राम कैबनेट विस्तार में है या फिर नहीं यही नहीं कई विधायक तो पाला बदलने के मोड में भी है सुत्रों का कहना है कि कुछ विधायक उदर ठाकरे सेना के भी संपर्क में है और यदि मंत्री पत नहीं मिला तो फिर उनके साथ जाने पर विचार कर सकते है यही नहीं NCP के विधायकों में भी काफ़ी बेचैनी है उन्हें इस बात की चिंता है कि आखिर कौन से विवाग उनको मिल पाएंगे शपत लिए एक सबतास्ते ज़धा हो गया है लेकिन अब तक विभागों का आवंटन नहीं मिल पाया है पिछले दिनों अजीत परवार ने वित मंतराले उर्जा मंतराले समित कई एहम विभाग मागे थी लेकिन शिंदे गुट को इस पर आपती थी ऐसे में इन विभागों का बटवारा नहीं हो सका अब खबर है कि दिल्ली में भाजपा का हाई कमान इसे लेकर मंतर कर रहा है अगले दो से तीन दिनों में ही मंतरियों को विभागों के बटवारे और विस्तार खबर ये भी है कि 14 और मंतरियों को सरकार में शामिल किया जा सकता है इस वक्त सरकार में फिलहाल तीन पार्दियां हैं जिनमें बीजेपी, एक नाशिंदे गुट और अजीर पवाल को इसलिए तीनों पक्षों की सहमिती और फिर भाजपाहाई कमान से मंजूरी मिलने में देरी हो रही है चोचा है कि भाजपाहाई कमान अपनी ही कुछ मंत्रियों और शिंदे गुट के कई नेताओं के कामकाज से खुश नहीं ऐसे में इन लोगों से इस्तिफे लिए जा सकते हैं फिर इसकी जगा पर नए मंत्री लाए जा सकते हैं और कुछ बढ़ाए भी जा सकते हैं इस बीच एक नाशिंदे गुट में बेचैनी का आलम है बीटे एक साल एक नाशिंदे के साथ आये 40 विधायकों में से जादतर को अब तक मंत्री बनने का इंतिजार है कई तो ऐसे हैं जो उदो ठाकरे के राज में भी मंत्री थे ऐसे में ये लोग मंत्री बनना अपना हक मानते हैं और भाव ना मिलने से नाराच चल रहे हैं कई ने तब उदो ठाकरे के भी संपर्क में हैं जिससे एक नाशिंदे कुट पर दबाव बढ़ रहा है NCP के सरकार में आने से पहले चर्चा थी कि शिंदे कुट के विधायकों को 12-13 मंत्री पद मिल सकते हैं लेकिन अब इन लोगों को अपनी संभावना कम जोड लग रहे हैं इसके चलते एक नाशिंदे को अपने समर्ट्यकों को समझाना मुश्किल हो रहा है बेडरीपोर्ट इंदिया पोस्ट्यूस